Hello, welcome students to my YouTube channel. Today in this video, we do the value-based question answer of chapter 13, India's neighbor. So students, आज हम class 5, chapter 13, India's neighbors के value-based के बारे में बात करेंगे. So students, अब first of all, आपको पता होना चाहिए कि value-based होता है, value-based. तो हमारे syllabus में या हमारे chapter के question answer में कि value waste नाम से question क्यों दिया गया है इसका मतलब क्या है तो सबसे पहले बच्चों आप लोग को जानना है कि value waste question होता क्या है value waste का मतलब क्या है ठीक है सो start करते हम सबसे पहले means some value waste question okay that means the sample value waste questions deal with the life skills and values attend by students like self-awareness, empathy, critical thinking, creative thinking, decision making, problem solving, effective communication, interpersonal relationships, coping with stress and coping with anger and dealing with emotions okay इन सारे चीजों को आप अच्छे से डील कर पाओ इसलिए value waste question दिया जाता है और वो हमेशा आपके आस पास अपने environment से ही related question रहते हैं so I think आप लोग को थोड़ा-थोड़ा समझ में आ रहा होगा कि ये क्या होता है awareness सोजाग रूपता मतलब पहले खुद जाग रूपता हो खुद को है ना कि हम कैसे करें इंफती सहाने भूती सहाने भूती होनी जाहिए दूसरा है critical critical thinking आलोशनात्मक सोच है न क्रिटिव thinking रचनात्मक सोच decision making निर्ने लेना समस्य समधान problem solving effective communication प्रभावी संचार effective communication कर ये होता है कि जब हम कहीं पी कोछ बात ही बोलने हैं तो effect करें लोगों के बीच में तो ऐसा हमारा communication होना चाहिए ओके फिर इंटरप्रेशनल relationship इंटरप्रेशनल रिलेशनशिप का मिन्स होता है पारशपरिक संबंद एक दूसरे से हमारा संबंद कैसा है कितना है किस तरह का है ठीक है फिर coping with stress का मतलब है तनाव से मुकाबला कर सको ठीक है सो इस्टूडेंट्स coping with stress के लिए मैं आप लोगों को एक latest example बताती हूं जो कि बहुत ही जादा popular रहा है आप लोगों ने सुना होगा शुषांत सिंग राजबूत का नाम क्या था उसके मरने का जो रीजन था वो क्या था इस्ट्रस था बताया जाता है maximum लोग बताते हैं कि वह stress के वज़े से क्योंकि वह अपने stress को किसे से शेयर नहीं कर पाया और क्या है तनाओ से उसके अंदर जितनी भी तनाओ चल रही थी उनसे अपने मुकाबला नहीं कर पाया इसलिए उसके साथ ऐसा प्रॉब्लम क्रियेट हुआ तो यही सब चीजों को आपको बताया जाता है अपने क्रोध से मुकाबला कर सको इस तरह आपको सभी तरह सभी चीजों को डिल करना आना चाहिए लास्ट आता है डिलिंग विद इमोशन और अपने इमोशन अपने भावनाओं का भी कद्र कर स होता है उसका नाम ही है वैल्यू वेस्ट तो यह सारे पर अधारित होता है ओकी स्टूडेंट्स तो अब हम चलते हैं अपने कोश्चन के तरफ तो कोश्चन ए पॉलिशी ओफ पीस हार्मनी लीड तो बेटर रिलेशन विद अधर्श ओके विच क्वालिटीज कैन इम्पूफ आवर रिलेशन विद अधर्श एक्स्प्लेइन विद एक्जाम्पल्स तो आप लोग को शमझ में आया कोच कुछ नहीं तो हमारे विवहार मतलब जो उसकते हैं इंका जो समद्य दूसरों के शाथ पहुता है तो हमको यह बताना है कि कौन से गुरं है जो दूसरों के साथ हमारे समझ सते हैं उधारन के साथ समझाधे कर दो तो अब हम आंसर की तरफ चलते हैं, बच्चों मैंने दो आंसर दिया है, आपको जो पसांद हो हो वो आप लिख सकते हो, जैसे कि मैं पूछाए कि क्वालिटीस है न, तो फिर्स्ट देखो इसमें क्या दिया हुआ है, पहँआ है, पासंद आ पासंद सिंसर जो पहँआ है, न, पासंद सबस्क्राइब आंसर दिया है, There is a tendency to go out of the way to help the other persons. That means, patience and sincerity जैसे ability को, relationships को, रिस्तो को अच्छा बनाने के लिए, एक long time wait तै करता है, एक लंबा समय का रास्ता तै करता है. जब कोई किसी और के प्रती इमानदार होता है, जब कोई भी व्यक्ति किसी और के प्रती honest होता है, तो ठीक है, दूसरा व्यक्ति की, दूश्री व्यक्ति की मदद करने के लिए, वो सामने आता, उसके प्रविति होती है, दूश्री व्यक्ति की मदद करने के लिए, तो इस त grateful accommodating and willing to help that means परिणाम स्वरुप दूश्रा वैक्ति प्रयासों को श्युकार करता है ठीक है वो भी श्युकार करने लगता है उसका अभारी होने लगता है ठीक है अभारी होता है मिलनसार होता है और मदद करने को तयार होता है ठीक है तो देखा आपने इस क्वालिटी के डबल परिवर्तन आ जाता है तो इस तरह से यह सारी चीजी इसारी प्वालिटी आप में भी अच्छे से परिवर्तन ला सकते है इसलिए इससे को दिया जाता है आप लोगे के सीलेबस में जैसा कि स्टार्टिंग में मैंने आपसे खा था था कि मैंने दू नी richya दिए है तो आप mutual understanding, mutual understanding, ठीक है, second है, tolerance, third, gratitude, तो वे गुण जो दूसरों के साथ हमारे शंबंदों को बहतर बना सकते हैं, first, क्या है, mutual understanding, मतलब परिपक की समझ, ठीक है, दूसरा, tolerance, सहन सीलता, तीसरा क्या है, gratitude, gratitude, प्रति अभार, ये तीन ऐसे qualities हैं, जो कि, जो कि हमारे शंबंदों को बहतर बनाने में मदद करते हैं, ठीक है, इसके बाद और भी कुछ qualities हैं, जैसे fourth है, positive attitude, five, helping attitude, and six, general city, तो चौथा हमने क्या दिखा, positive attitude, मतलब हमेशा हमारा जो attitude है, वो सकरात्माख होना था है, ये positive होना चाहिए, और next है, helping attitude, helping attitude क्या है, मदद करने की भावना, हमेशा हमारे अंदर, मदद करने की भावना होना चाहिए, और generosity, generosity का मतलब होता है, उदारता, उदार रहना चाहिए, बहुत सारे लोग है, कुछ चीज़ें अपनी जल्दी समान देते नहीं है, ठीक है, और कुछ लोग होते हैं, कि तुरान था ले जा, ठीक है इसका है, इसमें क्या है, पानी है, ठीक है, यह सब आप लोग देख पा रहे होंगे, उसमें पानी है, तो अगर मैं कुछिन करती हूँ, कि इस ग्लास में कितना पानी है, तो आप लोग इसका आंसर क्या देंगे, बताईए, आप लोग इसका आंसर क्या देंगे, प्लिस कम दो है वह मैक्सिमम लोग कहेंगे कि यह 1-2 ग्लास वाटर एंगर इस यह था लास वाटर माना है तो यह पॉजेटीव एक टिट्यूड में लिया है वह रेजिए फ़ल उटा रेकर तो अगर हम उसे बूलते हैं हाफ लास वाटर है तो यह नागेटिव थिंगिंग अब इसी क फुश्लम को देखते हैं लिए फ्रान को नहीं कि खाली को देखते खRunने से सवेवन में बोखगत सारे हिमत दूरब आती है ओकी These qualities that can make our relationship and behavior with others very strong यह सारे गुण जो दूसरों के साथ हमारे संबंद और बेवहार को अच्छा बना सकते हैं या strong बना सकते हैं ठीक है? All these qualities can give a higher state to human beings If we practice it continuously, then we can eliminate a bad situation that is created by the people and can bring prosperity and happiness तो यह सारे सभी जो गुण हैं वो माना को ऊच्छा दर्जा दिलाते हैं ठीक है? हमें एक अच्छा जगहां पर पोजिशन पर पहुंचाते हैं यदि हम लगातार हम इसा continue इसकी अभ्यास करें, practice करें तो हम किसी भी bad situation को समाब्द कर सकते हैं और जो लोगों द्वारा बनाये जाते हैं जितने भी bad situation होते हैं कुछ लोगों द्वारा बनाये जाते हैं तो इस तरह से होता है और शम्रिद और खुसी ला सकते हैं तो हम इन qualities को अपने में improve करने के बाद अपने आपको शम्रिद और खुसी बना सकते हैं So students, आप भी इन सभी qualities को अपने अंदर improve करें और अपने value value को समझें और अपने answers को बहुत अच्छी तरीके से किसी के भी सामने पेस कर पाएं या फिर उन्हें समझा पाएं So students, like and subscribe my YouTube channel